खापरखेड़ा में पिस्तौल और दो गोली साथ में रखने वाले आरोपी पुलिस के हिरासत में है।
खापरखेड़ा पुलिस थाना अंतर्गत इंदिरा नगर आबादी क्षेत्र में नर्सरी के पास मंगलवार रात साढ़े सात बजे पिस्तौल और दो गोली आरोपी के पास से बरामद की गई। पुलिस सूत्रों द्वारा बताया जा रहा है कि अश्विन शामराव ढोने उम्र 24 वर्ष, खापरखेड़ा निवासी इस आरोपी का नाम बताया जा रहा है। उक्त घटना में आरोपी या आपराधिक तत्वों का होते हुए उस पर खापरखेड़ा पुलिस थाना में और भी कुछ गंभीर गुन्हे दाखिल हैं। पुलिस अधीक्षक राकेश ओला के मार्गदर्शन में थानेदार चंद्रकांत काले के नेतृत्व में कार्रवाई की गई। खापरखेड़ा डीबी स्क्वाड पथक को किसी खुफिया द्वारा जानकारी मिलने पर बताया गया कि आरोपी पिस्तौल और दो गोलियां लेकर नर्सरी के पास बैठा है। वैसे ही थानेदार ने पेट्रोलिंग के पश्चात पुलिस ने आरोपी को बड़े ही फिल्म स्टाइल से पकड़ लिया। आरोपी से एक पिस्तौल और दो गोली जब्त की गई है। सदर घटना में पुलिस हवलदार उमेश ठाकरे, बंडू कोकाटे, नितेश पिपरोंदे, अश्विन भोंडे, आशीष भुरे, नुमान शेख धुमाड़ इन्होंने यशस्वी कामगिरी की। इस घटना में आरोपी के खिलाफ 325 आर्म एक्ट अनुसार गुनाह दाखिल किया गया है। खापरखेड़ा पुलिस आगे की जांच कर रही है। INBCN News के लिए खापरखेड़ा से दिलीप गजभिये की रिपोर्ट।